हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टू माई चैनल, तो आज की वीडियो में मैं आपको छे नमबर के कानाजी की ये सुन्दर सा प्याला सा डिजैन बनाना बताऊंगी ये मैंने दो कलर से बनाई है, लाइट, ग्रीन और येलो से, आप चाहो तो इसे किसी भी कलर में बना सकते हो, छोटे बड़े कानाजी के लिए आप इस रेस को इस तरीके से बना सकते हो, जैसे मैंने हापे ये 6 नमबर कानाजी के लिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, और एक येलो का 10 10 राउंड बनाए हैं, आप इसे चोटे कानाजी के लिए इसे और दो राउंड कम कर सकते हो, उसे चोटे के लिए और दो राउंड कम कर सकते हो, तो इसी तरीके से इसे बड़े कानाजी के लिए बनाने के लिए आप यहाँ पर और राउंड बढ़ा सकते हो, और अपनी ड् स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग मेरी चैनल पर नए हैं वो सबसे पहले मेरी चैनल को सबस्क्राइब कर लें ताकि मेरी हर नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलें देखिए फ्रेंड्स मैंने छे नंबर के काना जी की चोली बना के तियार रखी है तो चली आगे का घेरा स्टार्ट करते हैं मिसका तो सबसे पहले हम यहां पर तीन चेंड बनाएंगे एक मैंने बना रखिती दो तीन पिर सेम प्लेस पर यहां एक और बना देंगे तो तेन केक चेन को हमेशे एक डबल कुरूशे मानेंगे फिर एक और तो एक की चेन में दो बनाए हमने फिर नेक्स्ट में एक फिर नेक्स्ट में दो बनाएंगे एक सेम प्लेस पे एक और फिर नेक्स्ट में एक फिर नेक्स्ट में दो फिर next में एक तो हमें ये पूरा राउंड इसी तरीके से complete करना है starting में दो बनाए है हमने फिर एक, फिर दो फिर एक, फिर दो, फिर एक तो इस तरीके से राउंड को complete करेंगे तो देखें हमारे राउंड यहां complete हो गया है last में हमारे दो double crochet आए है अब जो तीन की एक chain थी उसकी third chain में हम इसको यह slip stitch कर देंगे उसके बाद next round में एक, दो, तीन तीन chain मिनाएंगे और फिर यहीं पे same place पे हम एक double crochet ओवर बनाएंगे फिर उसके बाद एक, दो, दो chain और फिर same place पे दो double crochet ओवर बनाएंगे एक, दो फिर एक, दो, दो chain बनाएंगे और एक, दो, तीन, तीन chain skip करेंगे और फोर्थ chain में हम दो double crochet बनाएंगे एक, दो, एक ही chain में हमने दो double crochet बनाएंगे फिर एक, दो, दो chain और same place पे फिर से दो double crochet बनाएंगे फिर से एक, दो, दो chain एक, दो, तीन, तीन chain skip करेंगे और फोर्थ chain में फिर से हम एक कली बनाएंगे एक double crochet, same place पे एक और फिर एक, दो, दो chain फिर सेम पे दो double crochet एक, दो, फिर से दो chain तो इस तरीके से हमारी ये कली बनती जाएंगे देखें, हमने एक ही chain में चार डबल क्रूश्य बनाएंगे हैं और पीच में दो chain और पीच में हमने दो chain का space दिया है फिर तीन chain skip की हैं, दो chain बनाके हमने फिर से हमने फोर chain में चार डबल क्रूश्य किया, एक कली बनाएंगे तो इस तरीके से हम कली बनाते जाएंगे, राउंड को complete करेंगे देखें हमारा यह second round यह complete हो गया है अब last में हमारे पास यहां पर फोर chain बची हैं, तो हम इन फोर को यह skip कर देंगे सभी में हमने 3-3 chain skip किया है, लेकिन यहां पर एक chain extra है तो आप इस तरीके से adjust कर सकते हैं, और यहां पर जो third chain है तीन के एक chain की उसमें slip stitch कर दीजे इसके, तो आप इसको यह slip stitch कर दीजे फिर उसके बाद next round में हम, जो तीन के एक chain है, इसको skip करेंगे और फिर इस chain के उपपर, एक, दो, तीन, तीन chain बिनाएंगे और फिर जो यह दो double crochet के बीच में हमने दो chain का gap दिया था यहां पर हम फिर से एक कली बिनाएंगे एक, दो, दो double crochet, फिर एक, दो, दो chain फिर सेंब प्लेस पर दो double crochet, एक, दो, अब इसके बाद जो यह next double crochet है देखे, इसकी chain में हम, इसके उपर एक double crochet बनाएंगे फिर उसके बाद एक, दो, दो chain अब फिर से, फिर से फास्ट वाला double crochet हम skip करेंगे और सेकिंड वाले double crochet के उपर हम एक double crochet बनाएंगे और फिर हम यह जो हमने chain space दिया था, यहां पर हम एक कली बनाएंगे चार double crochet की एक, दो, फिर एक, दो फिर से सेंब प्लेस पर दो double crochet, एक, दो फिर जो यह double crochet है, इसके उप़र हम एक double crochet बनाएंगे फिर से एक, दो, दो chain और जो फास्ट वाला double crochet skip करेंगे, और सेकिंड पर हम double crochet बनाएंगे देखे, फास्ट राउन में हमारे पास चार double crochet थे सेकिंड में हमारे पास छे double crochet के एक कली आई है तो इस तरहीं के से राउन को complete करेंगे, तो देखे मैंने हैं अपना सेकिंड राउन भी complete कर लिया है अब लास्ट में जो तीन के एक चेन थी, उसकी थार्ड चेन में हम इसको यहाँ slip stitch कर देंगे, अब slip stitch करते हुए next double crochet पर जाएंगे हमेशा हमें हर row में जो हम तीन के एक chain बनाएंगे उसमें नहीं बनाना है, उससे next वाले double crochet के उपर से starting करनी है हर round में हमें जो तीन के एक chain है उसके उपर नहीं बनाना है, जो उससे next double crochet है, वहाँ से हमें round के starting करनी है तो एक चेन बना लिए हमने दो तीन तीन के बाद जो ये नेक्स डबल कुरुश्या है इसमें हम एक डबल कुरुश्या और बनाएंगे फिर जो दो चेन का हमने स्पेस दिया था यहां पर हम एक कली बनाएंगे एक डबल कुरुश्या दो डबल कुरुश्या फिर एक दो दो दो डूबल क्रोशे अब बनाँगे एक तो हमारी यह दो डूबल क्रोशे हमे इनके ओपर दो डूबल क्रोशे बनाने हैं और हमेशा हमें Solar Bene हमें क्र रेता हler अधर स्किप करना हैं है अब यह नक्स्ट पर बनाएंगे दूबल क्रोश्यय कर दो दो चेंडशाएंगे फिर स्किप करना है, फिर सेकंड डबल कुरूशिय के उपर बनाएंगे हम, फिर नेक्स्ट के उपर बनाएंगे हम, फिर नेक्स्ट हमें कली बनानी है, जो हमारे चेन स्पेस है इसके बीच में, एक डबल कुरूशिय, दो, फिर एक, दो, दो चेन, फिर दो डबल कुरूशिय बनाएंगे हम एक, दो, फिर नेक्स्ट में डबल क्रोशिय, फिर नेक्स्ट में, लास्ट वाला हम यहाँ पर स्किप कर देंगे, फिर एक, दो, दो चेन, फिर फर्स्ट वाला हम स्किप कर देंगे, नेक्स्ट में हम एक डबल क्रोशिय, तो देखे स्टार्टिंग में हमारे पास चार डबल क्रोशे की कली थी फिर छे की हो गई फिर यहां आठ की हो गई तो इस तरीके से हमारे हर राउंड में कलिया बढ़ती जाएंगी कली हमें यहां चार चार डबल क्रोशे की बनानी है बस जो साइड में जो डबल क्रोशे हैं इन के उपर हमें devil crochet increase करनी है और हर round में starting में हमें chain के उपर से starting नहीं करनी है second वाले से start करना है first हमें skip करना है और last वाला तो हमारी कली increase होती हुई जाएगी तो इस तरीके से मैं round को complete करूँगी तो देखे हमारे यह round भी हां complete हो गया है अब जो 3 केक चेन है उसकी 3rd चेन में हम इसको शलिप्सटिच कर देंगे तो जैसे कि मैंने पहले बिदाया था तो हम यहां से स्टार्टिंग करने नहीं करने है नेक्स्ट चेन में हमें यहां पे शलिप्सटिच करना है फिर 1, 2, 3, 3 चेन बिनाइंगे अब जो ये तीन डबल क्रोशिय हैं इनके उपपर हम एक डबल क्रोशिय बनाएंगे तो पहले के उपपर तो हमने skip कर दिया fast तो हमने second पर हमने तीन के एक chain बना दिया है फिर next पर एक डबल क्रोशिय फिर next पर फिर next जो chain space है इसमें चार डबल क्रोशिय के कली बनाएंगे एक दो फिर दो chain फिर एक दो फिर next डबल क्रोशिय के उपर एक डबल क्रोशिय फिर next के उपर फिर next के उपर last वाला में skip करना है फिर एक, दो दो chain फिर first वाला next कली की first वाला double crochet skip करना है next पे double crochet फिर next पे फिर next पे फिर चार double crochet की कली बनानी है chain space में एक दो एक, दो दो chain मिनाएंगे फिर same place पे दो double crochet मिनाएंगे एक, दो फिर next double crochet के उपर एक double crochet फिर next के उपर फिर next के उपर last वाला हम skip कर देंगे फिर एक, दो दो chain मिनाएंगे next कली का first skip करेंगे second में हम एक double crochet बनाएंगे तो इस तरीके से देखें हमारे कलिया बनती जाएंगे first में four, second में six, third में eight, fourth में हमारे ten double crochet आ गए है देखेंगे, मैं count कराते हूं, तीन के एक chain को एक मानेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर chain space, छे, साथ, आट, नो, दस तो इस तरीके से हमारे गहरा बढ़ता जाएगा, तो आप अपने desk के according जितने भी आपको गहरा पसंदो, आप उसके according अपना गहरा बना सकते हो, इसके बाद next round में 12 हमारे पास, एकी कली में double crochet आएंगे, फिर उसके बाद 14, फिर उसके बाद 16, तो इस तरीके से, अगर आप का गहरा, अगर आपके गहरे के अंदर जोल आए, तो एक ही रो को हम दो बर repeat कर सकते हैं, क्योंकि यह depend करता है, किसी का हाथ lose हो, चलता है, किसी का tight, जैसे कि मैंने 10 की हैं, तो जिसका हाथ lose चलता है, वो दुबारा भी 10 की ही रो बना सकते हैं, क्योंकि फिर जोल आएगा, अगर आपका जोल लाए, तो आप double crochet increase करते जा सकते हैं, तो इस तरीके से पहले आप अपने dress का घेरा बना लेजे, उसके बाद मैं आगे का design बताऊंगी, तो देखे friends, मैंने अपने घेरा बना लिया है, जितना मुझे अपने dress में घेरा चाहिए था, तो मैंने इसमें 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, मैंने इसमें 9 round complete कर लिया है, और यह मेरा घेरा इतना तियार हो गया है, आप चाहो तो इससे बढ़ा भी रख सकते हो, अब मैं इसके आगे का design बताऊंगे आपको, तो जो आगे का design मैं हो yellow color से बताऊंगी, yellow से मैंने इसका border बनाया था, तो पहले मैं yellow धा लगा slip stitch कर लोंगे, फिर एक slip stitch और कर लोंगे, इस तरीके से, अब एक, दो, तीन, तीन chain में लाली हैं, फिर एक, दो, तीन, तीन और मना ली हैं, फिर 1, 2, 3, 4th chain में मैं इसको, यहाँ पर slip stitch कर दोंगी, इस तरीके से हैं, एक loop बन गया है, फिर जो next हमारा double crochet है, इसकी chain में नहीं बनाना है, बीच में बनाना है हमें, यहाँ पर एक double crochet बनाऊंगी, फिर एक, दो, तीन, तीन chain मिनाऊंगी, और इनके बीच में crochet hook डालके, यहाँ पर इसको एक slip stitch कर दोंगी, अब फिर से next double crochet की बीच में, एक double crochet बनाऊंगी, फिर एक दो तीन तीन चेन और इसके बीच में निकालके किया लूप बना दूँगी फिर नेक्स्ट में एक दो तीन फिर नेक्स्ट में एक दो तीन फिर नेक्स्ट में अन्यक्सट में झिल्च्ट में झिल्च्ट में झिल्च्ट में फिर नेक्स्ट में अब इसके बात यह जो हमारी कली है जहां पर हम बीच में यहां पर चार डबल कुर्शिय बनाते थे जिदे के इस डिजाइन में हम बीचो बीच में यहां पर हम बनाएंगे एक डबल कुर्शिय एक दो तीन करेंगे एक लूप बनाएंगे अब यहीं पर सेम प्लेस पर हम एक ट्रिपल कुर्शिय बनाएंगे एक बार निकाला फिर दो बार फिर तीसरी बार फिर एक दो तीन तीन लूप तीन चेन बनाके एक लूप बनाएंगे फिर दुबारा से यहीं पर सेम प्लेस पर एक डबल क्रोशिय और बनाएंगे फिर एक, दो, तीन सभी राउंड में पहले मैंने यहाँ चार चार डबल क्रोशिय बनाए थे अब मैंने तीन बनाए हैं, तीन के बीच में मैंने एक ट्रिपल क्रोशिय बनाए है if you next me फिर नेक्स्ट में ब्लास्ट वाले के बाद हमें इसकिप करना है यहां कुछ नहीं बना रहा है में नेक्स्ट हमें पर नेक्स्ट हमें डबल क्रोशे की बीच में हमें यहां डबल क्रोशे बनाना है और फिर से यह तीन चिन बनाके एक लूप बनाना है फिर नेक्स्ट में फिर नेक्स्ट में फिर नेक्स्ट में तो इस तरीके से देखे यह हमारा डिजाइन जो आएगा इस तरीके से आएगा तो हम पूरे राउंड को इस तरह से कंप्लीट करेंगे फिर मैं आपको दिखाती हूँ तो देखे हमारे राउंड पियां कंप्लीट हो गया है तो यह हमारा इस तरह के से घेरा आया है पुरा और लास्ट में जहां से हमने स्टार्ट किया था वहीं पर हम इसको फिनिश करेंगे जो तीन की एक चेंड मिलाई थी इसी में हम इसको इसलिप स्टेच कर देंगे यह पर एक चेंड मिलाके धाके यह कट करके पीछे की तरफ एड़ेस्ट कर देंगे फिर उसके बाद हम इसको ऐसे इस तरह के सेट कर लेंगे और डेकोरेशन के लिए आप यहां मोती का यूज कर सकते हो या फिर किसी और बटन का यूज कर सकते हो जो भी आपको अच्छा लगे आपको यहां पर यूज कर सकते हो तो देखिए एस तरीके से मैंने यहाँ मोती आटेच कर दी आछ एसम सारी ड्रस पे मैंने हाँ मल्टी कलर की मोती यूज़ करें हैं आप यहाँ एक कलर की मोती कर सकते हो अब मैं इसका पटकबं動画 अँख बिटा भी आएग्स पटकबं दीगा और फिर यहां पर मैं डबल कुरूशिवना होगी तो तीन की एक चेंड को एक मानेंगे दो तीन चार पंदरा धागे को एकदम से टाइट खीच के और जो तीन की एक चेंड की थी उसकी थर्ड चेंड में इसको एक स्लिप स्टेच कर देंगे ये ग्राउम सर्कल बन के तियार होगे है एक, दो, तीन चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेहरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, उननिस, बीस, एकिस, बाइस, तेस, चोबिस, पचिस इस तरीके से मैं पहले हाँ चेन बना लूँगे, बड़ी थोड़ा और बड़ी, तो यह मैंने इतनी बड़ी हाँ चेन बना लिया और ऐसे मीजर करके देख लिया है अब यहाँ पर इमें एक, अब इसके बाद एक, दो, तीन तीन चेन बनाने के बाद, फूर्थ चेन में हम यहाँ पर डबल क्रोशे बनाएंगे तो तीन के एक चेन को एक माल लेंगे, फिर दो, तीन इसी चेन में हमें हमें हाँ, फिफ्टीन डबल क्रोशे बनाने हैं, जैसे हमने यहाँ बनाए थे तो देखी, मैंने अपनी हाँ यह डोरी बना ली है, पटका भी बोल सकते हो इसको तो इस तरीके से आप इसको ऐसे एक नौट लगाके और ऐसे आप इसको यूज़ कर सकते हो, आप इस डोरी को और थोड़ा लंबा भी उना सकते हो तो कैसी लगी मेरी आज की वीडियो, मेरे समझाने का तरीका, प्लीज मुझे कमेंट्स करके जरूर बताएं वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें, थैंक यू